हाई दोस्तों आइटिक माँ सभी लोगों का स्वागत है कभी-कभी गलती से हमारा स्मार्टफोन हमसे गिर जाता है और गिरने की वज़े से ज़्यादा तर ये देखा गया है कि स्मार्टफोन की डिस्प्ले ही तूट जाती है और कभी कभी बहुत ज़्यादा गुसा आजाता है और हम हमारे स्मार्टफोन को दिवाल पर दे मारते हैं लाइक को चीज तरह से और उपस स्मार्टफोन की डिस्प्ले टूड जाती है स्क्रिन तूटने के बाद भी देखा गया है हाँ एक ऐसा तरीका है बट यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल क्लियर बताना चाहूंगा कि अगर आपके स्मार्टफोन की डिस्प्ले टूट चुकी है यानि कि कोई हाड चीज है और वो टूट चुकी है तो सिंपल है और उसे तो रिपैर करना ही पड़ेगा उसे तो रिप्ल मर चुके हैं तो एक ऐप आपके डिस्प्ले के कुछ पिक्सल को वापस ला सकती है या फिर मैं कहूं कि कुछ पिक्सल को रिकावर कर सकती है और यह मेरा कहना नहीं है यह एक आप का दावा है और इस एप पर में भरोसा इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस एप को एक मिलियन स ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है और साथ साथ में इसे 4.2 की रेटिंग मिली है तो मुझे लगता है कहीं ने कहीं ये एप काम करती होगी तब ही तो इतने सारे लोगों ने इस एप पर भरोसा किया है तो अगर आपको लग रहा है कि आपके स्मार्टफोन की डिस्प्ले पर कोई डौट आचुका है कोई pixel खराब हो चुका है तो आप इस एप को बड़ जवर से ट्राइ कीजिएगा और अगर आपके smartphone के display बिल्कुल सही सलामत है तो मेरा आपको यही कहना होगा कि आप इस app को try ना करें क्योंकि यह app आपके smartphone के display के सारे pixel को refresh करेगी या फिर मैं कहूं के reset करेगी तो चले फटा-फटाम जान लेते कि वो कौन से app है तो चले मैं आपके time waste ने करता हूँ फटा-फटाम इस वीडियो को start करते है मेरा नाम ही रुपान और आप देख रहा है iTech वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को like कर दीजे और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो यहाँ पर click करके चैनल को subscribe कर लिए और खास करके इस notification bell को on कर दीजे क्योंकि अगर यह on होगा ना तो जब भी मैं कोई नाए वीडियो upload करूँगा था एक जट उसी time पर इस वीडियो को notification आपको मिल जाएगा और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएंगे तो सबसे पहले आपको इक app install करनी होगे जिसके link में आपको इस वीडियो के description में देदेंगा और जिकर direct आप इस app को install कर सकते हैं आपको install करनी के बाद सिंपल है आप इस app को open किजे open करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा यहाँ पर आपको दो तरह के option दिखाए देंगे जिसमें सबसे पहला होगा check date pixel और दूसरा होगा fix date pixel तो सिंपल अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आपके smartphone में कोई pixel date हो चुका है तो आप यहाँ पर click किजे click करने के बाद आपको यहाँ पर दो option दिखाए देंगे जिसमें सबसे पहला होगा auto और दूसरा होगा manual तो अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो सिंपल आप auto पर click कर सकते हैं click करने के बाद आपके smartphone के display कुछ इस तरह की दिखाए देगी यहाँ पर आपको अलग-अलग color जो है वो दिखाए देंगे basically जो app है यह आपके smartphone के screen को refresh करेगी एके color करके आपके smartphone के display को change करती रहेगी ताकि कहीं पर अगर कोई pixel date हो तो आप वहाँ पर देख पाए और यह app उसे detect कर पाए और अगर आपके smartphone में कोई pixel date दिखाए देता है तो सिंपल आप fix date pixel पर click किजी यहाँ पर click करने के बाद आपको दो option दिखाए देंगे सबसे पहला होगा start और दूसरे में आप यहाँ पर timer भी लगा सकते हैं तो आप चाहो तो timer लगा लिजे बट मैं आपको कहूंगा कि आपको start वाले button पर ही click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे click करते ही आपके smartphone के screen कुछ इस तरह की दिखाए देगी यहाँ पर आपके smartphone के सारे pixel reset होना सुरू हो जाएंगे हर बार आपको यहाँ पर अलग-अलग color देखने को मिलेंगे तो वैसे तो यह काफी डरा होना है बट अगर आपके smartphone के display खराब हो चुकी है pixel date हो चुके तो आप इस app को एक बार try कर सकते हैं तो आपके यह वीडियो काफी पसना है तो प्लीज लाइक केजिगा उस वीडियो को शेयर केजिगा उन दोस्तों को जिनके smartphone के display टूट चुकी है या फिर हम कहें के pixel date हो चुके है और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो दिखना चाहते हैं तो आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि यहाँ पर आपको डेरी नहीं वीडियो मिलते रहेंगे तब तक लिए अध्याने के दोस्तों टेक केर बाइ झाल